Hello students, कैसे हैं आप सब? Welcome to P W nursing wallah. I am your pediatric nursing faculty doctor Aarti. हमने लास्ट लेक्चर में neonatal resuscitation पढ़ा था, उसके मेजर स्टेप्स पढ़े थे। आज हर स्टेप की डिटेल देखते हैं, तो एक रिविजन, क्विक रिविजन कर लेते हैं। आज का हमारा टारगेट रहेगा bag and mask ventilation पढ़ेंगे, chest compression पढ़ेंगे, drugs use in neonatal resuscitation and important M C Qs. तो सबसे पहले एक क्विक रिवीजन करते हैं कि लास्ट क्लास में हमने क्या पढ़ा था neonatal resuscitation में। तो हमने पहले पढ़ा था कि बच्चे का बर्थ हो गया है, बर्थ पे बच्चा अगर क्राई किया है तो it will go into the routine care. Routine care के हमने स्टेप्स पढ़े थे, refer to the last lecture. Routine care के बाद हमने तीन चीज़ें देखी थी, टर्म है या नहीं है, मेकोनियम है या नहीं है, ठीक है। हमने देखा था टोन कैसी है। तीन चीज़ें हमने देख ली, टर्म, टोन, मेकोनियम। अगर इसमें बच्चा क्राई नहीं किया है, हमारी हेल्प चाहिए, तो उसे हमने बोला था इनिशियल स्टेप्स, ठीक है। इनिशियल स्टेप्स में हमने क्या क्या किया था? सबसे पहले हमने पोजीशन किया था बच्चे को, पोजीशन के बाद हमने सक्शनिंग करी थी, उसके बाद स्टिमुलेशन किया था, फिर उसके बाद रिपोजिशन किया था, ठीक है। ये हम सबको याद है। स्टिल अगर बच्चा नहीं रोया था, ये इनिशियल स्टेप्स हमारे थर्टी सेकेंड्स में हो गए थे। फिर हमने रीवैल्यूएट किया था, बच्चे का हार्ट रेट चेक किया था। हार्ट रेट हमने देखा था कि लेस देन हंड्रेड है या मोर देन हंड्रेड है। मोर देन हंड्रेड है हार्ट रेट तो हमने आगे स्टेप्स पढ़े थे कि लेबर्ड ब्रीदिंग है या फिर परसिस्टेंट साइनोसिस है, तो हमने बच्चे को सी पैप की रिक्वायरमेंट है या ऑक्सीजन दी है। तो एक बात ये हो गई थी। एक बात हुई थी कि अगर heart rate less than hundred है तो क्या करेंगे। अगर heart rate less than hundred था तो हमने क्या स्टार्ट किया था, positive pressure ventilation. Heart rate less than hundred था, एपनिया था या गैस्पिंग कर रहा था बच्चा, तो हमने पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेशन की थी। तो आज हम इसी पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेशन के बारे में बात करेंगे कि ये पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेशन हमने दी कैसे थी, कितनी देर दी थी और होता क्या है। साथ में ही हमने इधर if S P O two monitor अगर हमारा अवेलेबल था तो हमें S P O two monitor लगाना था। तो अब हम डिटेल्स देखेंगे। इनिशियल स्टेप्स की हमने पूरी डिटेल्स समझ ली थी कि सक्शनिंग हमेशा एम एन माउथ की पहले करनी है, बाद में नोज की करनी है। अब हम डिटेल देखेंगे पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेशन की। तो पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेशन देते कैसे हैं? उसे देते हैं बैग एंड मास्क से। जो ये बैग होता है इसे क्या बोलते हैं? Ambu bag. Yes, Ambu bag. अब सबने अम्बू बैग सुना हुआ है, बट किसी को फुल फॉर्म पता है कि अम्बू बैग होता क्या है? What is the full form of Ambu bag?
तो अम्बू बैग की फुल फॉर्म है आर्टिफिशियल, आर्टिफिशियल क्योंकि हम आउटसाइड दे रहे हैं किसी इक्विपमेंट से, मैनुअल क्योंकि ये हैंड हेल्ड डिवाइस है, हैंड हेल्ड मतलब हमें हाथों से इसे दबाते हैं तो मैनुअल हो गई, इलेक्ट्रिसिटी से ऑपरेटेड नहीं है। ब्रीदिंग क्योंकि ये ब्रीदिंग में हेल्प कर रही है, बच्चे को ब्रीदिंग में हेल्प कर रही है, artificial manual breathing unit. So this is the full form of Ambu, जो आप लोगों को याद रखनी है, क्वेश्चन भी आया हुआ है इस पे। आर्टिफिशियल मतलब बाहर से आर्टिफिशियल इक्विपमेंट है, मैनुअल खुद से कर रहे हैं, इलेक्ट्रिसिटी से अटैच नहीं है, ब्रीदिंग सांस लेने में हेल्प कर रही है, और unit artificial manual breathing unit. So this is known as Ambu bag. इसी अम्बू बैग से हम प्रोवाइड करते हैं पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेशन, जिसे हमने बोला है P P V. Positive pressure ventilation क्यों बोला है? वेंटिलेशन का मतलब ब्रीदिंग, पॉजिटिव का मतलब हम कुछ दे रहे हैं, ऐड कर रहे हैं, तो हम क्या ऐड कर रहे हैं? प्रेशर। तो अम्बू बैग की मदद से हम प्रेशर दे रहे हैं बच्चे को ब्रीदिंग में असिस्ट करने के लिए, तो इसलिए हमने इसे बोला है पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेशन। तो इसकी इंडिकेशन क्या है? What are the indications of positive pressure ventilation during the resuscitation of the child? तो तीन है, हमने पढ़ लिया। सबसे पहले if we have done initial steps for the initial thirty seconds, still when we check the heart rate, heart rate is less than hundred, less than hundred per minute. Second हमने क्या बोला था? गैस्पिंग में है बच्चा, अगर सांस, this is known as gasping, gasping कर रहा है उस इनिशियल थर्टी सेकेंड्स के बाद, या एपनिया में है, सांस नहीं ले रहा है। तो इन तीनों कंडीशन में हमने क्या शुरू किया है? Positive pressure ventilation with the help of Ambu bag, bag and mask ventilation भी बोलते। तो अब नेक्स्ट हम जाते हैं पार्ट्स ऑफ अम्बू बैग, ताकि हम आगे देखें कि उसे हम कैसे यूज करते हैं। So what are the parts? This is the main part of the Ambu bag. इसे बोलते हैं self inflating bag. Self inflating क्यों बोलते हैं? अपने आप फूल जाना। तो सेल्फ इन्फ्लेटिंग, जब हम एक बार इसे दबा के छोड़ते हैं तो ये दोबारा खुद फूल जाता है। That's why it is known as self inflating bag. Next क्या है? यहाँ पे दो यूनिट्स हैं, एक ये बड़े माउथ का दिख रहा है, एक ये छोटे माउथ का दिख रहा है। This is the oxygen inlet. Inlet यानी इधर से हम ऑक्सीजन अटैच करते हैं, तो वो हम डिसाइड करते हैं डिपेंडिंग कि कितना परसेंट ऑक्सीजन अटैच कर रहे हैं। This is the oxygen attachment and this is the air inlet. यहाँ पे या तो हम रूम एयर पे रहने देते हैं या थोड़ा ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर इंक्रीज करने के लिए ऑक्सीजन की कॉन्सेंट्रेशन को हम ये यूज करते हैं। इसे क्या बोलते हैं? Reservoir, reservoir bag.
ठीक है, तो दो हमारे पास इनलेट्स हैं, air inlet, oxygen inlet. Oxygen inlet पे हम ऑक्सीजन ट्यूब अटैच करते हैं, एयर इनलेट पे या तो रूम एयर पे हम प्रोवाइड करते हैं या फिर to increase the concentration of room air हम इसे अटैच कर देते हैं, जिसे बोलते हैं रिजर्वॉयर। ये हमारी ट्यूबिंग है जिसके थ्रू हम ऑक्सीजन ट्यूबिंग जिसके थ्रू हम अटैच करते हैं बच्चे को थ्रू the oxygen cylinder, या अगर वॉल पे हमारे पास ऑक्सीजन रिजर्वॉयर है। नेक्स्ट चीज क्या होती है, ये हमारा हो गया पेशेंट आउटलेट। तो ये आउटलेट हो गया, आउटलेट का मतलब ये डेफिनेटली मुंह पे लगने वाला है बच्चे के, तो ये डायरेक्ट नहीं लगता, इसके आगे हम लगाते हैं mask. So this is the mask. इस मास्क को क्या बोलते हैं? Venturi mask. इस पे भी एक बारी क्वेश्चन आया हुआ है, venturi mask. What is this mask known as? Venturi mask. Normal mask जो हम अटैच करते हैं in front of the Ambu bag, उसका नाम होता है वेंचुरी मास्क। अब इधर दो वॉल्व्स होती हैं। अब इसे, ये अभी दिख नहीं रही है, जब हम अम्बू बैग की क्लास को डिटेल में करेंगे तो इसे बोलते हैं fish valve, fish mouth valve या one way valve. One way valve से आप समझ गए, एक तो ये ऐसी होती है, फिश के माउथ जैसी होती है, जब भी हम ऑक्सीजन देते हैं तभी ये खुलती है, अदरवाइज ये बंद रहती है। जब भी हम प्रेशर देते हैं अम्बू बैग पे तब ये वाल्व खुलती है, वरना ये बंद रहती है। तो ये वन वे वाल्व है, जब हम प्रेशर देंगे तभी ये वाल्व खुलेगी, जब बच्चा बाहर सांस फेंकेगा तो ये वाल्व बंद रहेगी। तो यानी सिर्फ इसी डायरेक्शन में इस वाल्व में से बाहर आएगा, ऑपोजिट डायरेक्शन में से नहीं आएगा। So that is why known as one way valve. तीसरी चीज इसकी क्या है? तीसरी चीज है ये ये जो इधर आपको ये चीज दिख रही है, इसे बोलते हैं पॉप ऑफ वाल्व। कभी भी प्रेशर ज्यादा ना हो तो ये जब भी प्रेशर ज्यादा होता है तो प्रेशर रिलीज के काम आती है, तो पॉप ऑफ वाल्व या प्रेशर रिलीज वाल्व। ठीक है, तो दो वाल्व है हमारे पास, एक है वन वे वाल्व या फिश माउथ वाल्व। जब भी देंगे बच्चे को एक सांस देंगे तो वो ऐसे खुलेगी, पर बच्चा जब सांस ले रहा है तब वो नहीं खुलेगी, तब वो बंद रहेगी। सेकंड क्या है हमारे पास? Pop off valve. जब भी प्रेशर इंक्रीज होगा तो ये वाल्व पॉप ऑफ हो जाएगी, ऊपर की तरफ चली जाएगी, ताकि प्रेशर रिलीज हो जाए और बच्चे के ऊपर ज्यादा प्रेशर, लंग्स में ज्यादा प्रेशर ना ट्रांसमिट हो।
तो ये बात हो गई हमारी अम्बू बैग की। अभी तक हमने पढ़ ली है कि अम्बू बैग का फुल फॉर्म क्या है, देना कब कब है रिसक्सिटेशन के वक्त, एंड अम्बू बैग के पार्ट्स क्या क्या हैं। अब नेक्स्ट हम आते हैं कि अम्बू बैग की कैपेसिटी कितनी होती है। तो अम्बू बैग की कैपेसिटी एडल्ट्स में डिफरेंट बैग यूज होता है, बच्चों में डिफरेंट बैग यूज होता है। तो प्री टर्म्स में generally two forty M L होता है and up to term and pediatric age group we use up to seven fifty M L of Ambu bag. So this is the capacity of Ambu bag. Second question इसमें आता है कि प्रेशर कितना देंगे, जब हम दबा रहे हैं तब प्रेशर कितना देंगे। तो जो इनिशियल ब्रेथ प्रेशर होता है, फर्स्ट ब्रेथ, इस पे भी क्वेश्चन आया हुआ है, स्टार मार्क कर लो, इस पे भी आया हुआ है कैपेसिटी कितनी होती है, तो टू फोर्टी ऑप्शन में था तो टू फोर्टी आंसर था। फर्स्ट ब्रेथ के वक्त प्रेशर होता है thirty to forty centimetre H two O. ठीक है, इनिशियल प्रेशर थोड़ा ज्यादा देते हैं, ग्रेजुअली उसके बाद हम प्रेशर डिक्रीज कर देते हैं। सबसिक्वेंट प्रेशर हमारा fifteen to twenty centimetre H two O रहता है। सबसिक्वेंट ब्रेथ्स में pressure will be fifteen to twenty centimetre H two O. तो इधर आपका जो ऑप्शन था वो था ट्वेंटी फाइव। तो उन्होंने पूछा हुआ था कि फर्स्ट ब्रेथ में कितना प्रेशर रहेगा, तो ऑप्शंस में था ten, fifteen, twenty, twenty five. तो the answer was twenty five centimetre H two O. In general the first breath pressure is thirty to forty centimetre H two O. अब ये हो गई कि देना कब है, किस चीज से देना है, क्या कैपेसिटी है उस बैग की, साइज कितना है उस बैग का। नेक्स्ट आता है कि कितनी बार देना है। तो अब इनिशियली हम थर्टी सेकेंड्स के लिए देते हैं और हम रीचेक करते हैं। तो ऑलमोस्ट वन मिनट में, एक मिनट के अंदर हमें फोर्टी टू सिक्सटी ब्रेथ्स देनी है। Forty to sixty breaths per minute, इतनी स्पीड से हमें दबाना है, यानी हर सेकंड में ऑलमोस्ट एक बार दबाना है। इस पे भी क्वेश्चन आया हुआ है कि जब हम अम्बू बैग दे रहे हैं बच्चे को, कैपेसिटी पता चल गई, प्रेशर पता लग गया, अब कितनी बार दबाएं, वन, कितनी देर बाद सेकंड आएगा। तो ये बता रहा है कि हर सेकंड में एक करना है, one two three four five six seven eight, तो हर सेकंड में ऑलमोस्ट एक बार करना है। तो रफली every minute should have forty to sixty breaths per minute हमें देना है। तो इनिशियली थर्टी सेकेंड्स के लिए हम ये बच्चे को देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है किन बच्चों को नहीं देना, इस पे भी एम सी क्यू आया हुआ है। Contraindication of positive pressure ventilation, क्या क्या है contraindication of positive pressure ventilation? सबसे पहला कंजेनाइटल डायफ्रेगमेटिक हर्निया, ये एब्सोल्यूट कॉन्ट्राइंडिकेशन है।
अगर तीनों ऑप्शंस में है, एक ऑप्शन मार्क करना है तो answer would be congenital diaphragmatic hernia. This is an absolute contraindication. ठीक है, इसमें नहीं देना है हमें कभी भी। क्या होता है कंजेनाइटल डायफ्रैग्मेटिक हर्निया, आगे हम समझेंगे, बट रफली जान लेते हैं कि डायफ्राम में एक छोटा सा छेद होता है जिसके थ्रू नीचे के गैस्ट्रिक पार्ट्स, इंटेस्टाइन ऊपर की तरफ आ जाते हैं। तो अगर हम इसमें प्रेशर बढ़ाते हैं तो बच्चे की लंग कैपेसिटी और कम होती रहती है क्योंकि एयर के कारण वो और ऊपर पुश होता रहता है। तो this is the absolute contraindication. Second contraindication क्या है? ट्रेकियो इसोफेजियल फिस्टुला। क्या होता है ट्रेकियो इसोफेजियल फिस्टुला, इसकी भी डिटेल्स पढ़ेंगे, पर सिंपल जान लेते हैं कि ट्रेकिया और ईसोफेगस के बीच में कनेक्शन बन जाना बचपन का, ट्रेकियो इसोफेजियल फिस्टुला, दोनों के बीच में कनेक्शन हो जाना। थर्ड कॉन्ट्राइंडिकेशन क्या है? Meconium aspiration syndrome. जो मेकोनियम का बच्चा आया है तो माना जाता है अगर हम पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेशन देंगे तो फर्दर हम मेकोनियम को लंग्स में पुश करेंगे, तो that would lead to meconium aspiration syndrome. So अगर मेकोनियम एस्पिरेशन का बच्चा है तो उसमें भी कॉन्ट्राइंडिकेटेड है। अगर तीनों ऑप्शंस में है और all of the following, all of the above है तो answer would be all of the above. अगर चार ऑप्शंस हैं तो congenital diaphragmatic hernia is the absolute contraindication. So these are the three contraindications for not giving bag and mask ventilation. Next हमारा आता है कि जब हम bag and mask ventilation कर रहे हैं, मैम आपने बताया कि एक एयर इनलेट है, चलो वहां पे हमने रिजर्वायर कर दिया, अब एक ऑक्सीजन इनलेट है, तो हमें कैसे पता लगेगा कि हमें कब वो ऑक्सीजन इनलेट अटैच करना है? तो सब पहले तो क्या था कि जब तक मैं भी पीजी कर रही थी तो तब भी यही कंसेप्ट था कि जब भी मैं bag and mask use कर रही हूँ तो मैं तुरंत ऑक्सीजन अटैच कर देती थी, hundred percent F I O two पे मैं रिसक्सिटेशन करती थी। पर ग्रेजुअली पाया गया कि एक्सेसिव ऑक्सीजन की वजह से बहुत बच्चों में आगे जाके प्रॉब्लम आ रही है। इन ये दो तरह की प्रॉब्लम होती है। एक्सेसिव ऑक्सीजन की वजह से जो प्रॉब्लम्स बच्चों में पाई गई थी, specially in pre term baby, oxygen toxicity अगर हो जाती थी प्री टर्म बेबीज में तो दो चीजें पाई गई थी। First is known as R O P, R O P यानी रेटिनोपैथी ऑफ प्रीमेच्योरिटी। इसमें एक्सेसिव ऑक्सीजन की वजह से बच्चों के रेटिना में हार्म हुआ था, इतना ही याद रखेंगे। रेटिना हार्म की वजह से आगे जाके विजन में डिफिकल्टी आ जाती थी बच्चों के, तो रेटिनोपैथी ऑफ प्रीमेच्योरिटी।
सेकेंड प्रॉब्लम क्या पाई गई? बी पी डी, ये भी प्री टर्म्स में कॉमन पाई गई। ब्रोंकियोपल्मोनरी डिस्प्लेजिया, ये भी ऑक्सीजन ज्यादा देने की वजह से बच्चों के लंग में डैमेज हो गया था, तो bronchopulmonary dysplasia. तो these were the problems जो आने लगी ऑक्सीजन टॉक्सिसिटी की वजह से जब हम hundred percent F I O two दिया, यानी सब बच्चों में हमने तुरंत ऑक्सीजन अटैच कर दिया and hundred percent oxygen provide किया। तो retinopathy of prematurity and bronchopulmonary dysplasia देखा गया स्पेशली इन प्रीटर्म्स बेबी में due to the oxygen toxicity. तो फिर हमने क्या आ, करना शुरू किया, इस स्टेप पे भी मैंने आपको इनिशियली बताया था, S P O two attach S P O two monitor if available. तो क्या होता है S P O two monitor? ये तो अभी कोविड टाइम्स में हम सबने यूज किया है। This is known as pulse oximeter. इसकी इमेज बेस्ड डायग्राम भी आया हुआ है, क्वेश्चन आया हुआ है। So this is pulse oximeter, ठीक है। ये हमें डिटेल्स दिखाता है एस पी ओ टू कितना है, हार्ट रेट कितना है। This is known as pulse oximeter, hand held device है। ये क्या होता है जो जनरली हम हॉस्पिटल्स में यूज करते हैं, this is the cardiac monitor. इसकी डिटेल में भी क्लास होगी एक, उस पर क्योंकि बहुत बार कार्डियक मॉनिटर पे क्वेश्चन आया हुआ है कि कौन से वाला कॉलम क्या डिपिक्ट करता है। तो ये दो हमारे अवेलेबल होते हैं। तो जब भी हम बच्चे का रिसक्सिटेशन करें, if possible we should always attach S P O two and titrate, मतलब जितना रिक्वायर्ड है उतना ही ऑक्सीजन दें। तो मैम कैसे पता लगेगा कि छोटे बच्चे में कितना रिक्वायर्ड है? तो उसके लिए टारगेट एस पी ओ टू बताया गया, एक मिनट पे कितना आना चाहिए इसके ऊपर, दो मिनट पे हमें कितना टारगेट करना है, तीन मिनट, चार मिनट, पांच मिनट और दस मिनट। ठीक है, सिंपल है याद रखना। इस पे भी क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। क्वेश्चन आया हुआ था कि फाइव मिनट्स पे what should be the target S P O two of the child, क्योंकि इतनी प्रॉब्लम्स बढ़ती गई हैं and this is the one of the newer developments कि हमें अटैच करना है, तो इस पे क्वेश्चंस आए हुए हैं। तो सिंपली हमें याद रखना है sixty to sixty five, sixty five to seventy, seventy to seventy five, easy है ये याद रखना, seventy five to eighty, eighty to eighty five और लास्ट वाला है दस का difference, eighty five to ninety five. लगभग दस मिनट पर बच्चे का जो हम ऑक्सीजन टारगेट कर रहे हैं वो होता है ninety five, eighty to ninety five. तो इनिशियली यही है टारगेट। अगर हमने ये अटैच किया सिक्सटी टू सिक्सटी फाइव आ रहा है, यानी ठीक है, हमें ऑक्सीजन का बहुत ज़्यादा टाइट्रेशन नहीं करना है, full S P O two attach, full oxygen हमें हंड्रेड परसेंट नहीं देनी है। तो initially sixty the oxygen is sixty to sixty five percent, two minute पे sixty five to seventy, three minute पे सेवेंटी टू सेवेंटी फाइव, हर बार पाँच पाँच का डिफरेंस आ रहा है। फाइव मिनट्स वाले पे क्वेश्चन आया हुआ है।
तो ये इजी है लर्न करना, ये हम याद रखेंगे। तो अब नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आता है कि कितनी ऑक्सीजन हमें देनी है बच्चे को इनिशियली। तो क्योंकि हमने अटैच नहीं किया S P O two monitor या S P O two monitor available नहीं है, तो तो अगर more than thirty five weeker child है तो हम रूम एयर पे करेंगे, यानी रूम एयर पे रिसक्सिटेशन करेंगे, ठीक है, कुछ भी अटैच नहीं करेंगे। अगर थर्टी फाइव वीक से कम का बच्चा है तो भी हमारा जो ऑक्सीजन टाइटर रहेगा वो twenty one to thirty percent रहेगा, उससे ज़्यादा नहीं रहेगा, हंड्रेड परसेंट ऑक्सीजन नहीं देंगे। So more than thirty five weeker है तो ट्वेंटी वन ऑक्सीजन पे रूम एयर पे करेंगे, जब हम पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेशन कर रहे हैं, अटैच नहीं करेंगे। नेक्स्ट आता है जब हम chest compression plus bag and Ambu bag से हम वेंटिलेशन दे रहे हैं, chest compression एंड वेंटिलेशन दे रहे हैं, जो हमारा थर्ड स्टेप जाएगा इनिशियली, अभी हम दोबारा साइकिल पे जाएंगे, तब हमें देनी है हंड्रेड परसेंट ऑक्सीजन, तब हम अपना ऑक्सीजन इनलेट पे फुल ऑक्सीजन देंगे। अभी इनिशियली जब हम bag and mask ventilation दे रहे हैं, पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेशन दे रहे हैं, तो हम रूम एयर पे वेंटिलेट करेंगे। अगर थर्टी टू थर्टी फाइव से ऊपर का बच्चा है वीकर का जेस्टेशनल एज, तो रूम एयर पे करेंगे। थर्टी फाइव वीकर से कम का बच्चा है तो twenty one to thirty percent oxygen पे हम आ, उसे रिसक्सिटेट करेंगे। S P O two monitor available है तो उसके अकॉर्डिंग जो हमने देखा है टारगेट एस पी ओ टू, उसके अकॉर्डिंग हम अपना ऑक्सीजन देखेंगे। पर जब हमने नेक्स्ट स्टेप पे चले गए, कंप्रेशंस भी आ गए, चेस्ट कंप्रेशंस के साथ हम वेंटिलेशन दे रहे हैं, तब हम उस ऑक्सीजन इनलेट से हंड्रेड परसेंट ऑक्सीजन देंगे। यहाँ पे भी क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। तो अब हम सबसे पहली स्लाइड पे जहाँ पे हमने रिवाइज किया था ये आ, हाँ इधर हम अब हमने डिटेल्स पढ़ ली हैं, पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेशन तक हमारा आ गया है। ये जो हमने इधर दे दिया है थर्टी सेकेंड्स की हमने पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेशन दे दी है, तो ये टोटल वन मिनट हो गया। This is known as golden minute. अब हमने थर्टी सेकेंड की वेंटिलेशन दे दी है, अब क्या करेंगे, थर्टी सेकेंड की पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेशन दे दी है, बच्चा स्टिल हमें इतना एक्टिव नहीं लग रहा है, तो हम क्या करेंगे, हम दोबारा उसका हार्ट रेट असेस करेंगे। After thirty seconds of positive pressure ventilation we will reassess the heart rate. Heart rate अगर स्टिल लेस देन हंड्रेड है तो हमें क्या क्या चीजें देखनी थी हमने बताई थी। हम देखेंगे वेंटिलेशन करेक्टिव स्टेप्स, कि जो हम वेंटिलेशन दे रहे हैं हम सीधा रक्त नहीं, ये नहीं बोल देंगे कि भाई वेंटिलेशन काम ही नहीं कर रही, पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेशन का कोई काम नहीं है, जल्दी से इंट्यूबेट करो। हम एक बारी जल्दी से देख लेंगे कि हम जो कर रहे हैं वो सही कर रहे हैं ना। तो this is our ventilation corrective steps. तो अभी इसके बारे में पढ़ते हैं। तो वेंटिलेशन करेक्टिव स्टेप्स क्या होते हैं?
ये आ गए हैं हम वेंटिलेशन करेक्टिव स्टेप्स पे, जो हमारा नेक्स्ट स्टेप है। इसका फुल एक बहुत अच्छा सा निमोनिक है, इजी निमोनिक है, आप सबने सुना होगा, एम आर सोपा। क्योंकि उस वक्त हम इतने टेंस्ड होते हैं, इतना क्रिटिकल एटमॉस्फेयर होता है जब हम बच्चे को रिसक्सिटेट कर रहे हैं कि हमारे दिमाग में सब चीज़ें जल्दी जल्दी आनी चाहिए। तो अब जब थर्टी सेकेंड पे हमने दे दिया, नहीं हो रहा, तो तुरंत इंट्यूबेट नहीं किया, जल्दी से दो चार सेकंड में चेक कर लिया कि हम जो कर रहे हैं वो सही कर रहे हैं या नहीं। तो सबसे पहले हमने क्या क्या हमें चेक करना है कि मास्क सही लगा हुआ है, मास्क एडजस्टमेंट। तो आप कहोगे मैम मास्क तो हमने सही लगाया था, मास्क लगाने में क्या गलती हो सकती है? गलती हो सकती है, या आपका मास्क है या तो आपने नाक के नीचे लगाया हुआ है या नाक के बहुत ऊपर लगाया हुआ है कि प्रेशर बाहर निकल रहा है, या मुंह पे तो लगाया है पर चिन्ह और मुंह के बीच में भी बहुत सारी जगह से मास्क का एयर बाहर निकल रहा है। तो it should properly cover, ये आप देख रहे हैं प्रॉपरली चिन से नोज तक पूरा मास्क कवर होना चाहिए। तो अगर जल्दी से हमने मास्क एडजस्टमेंट कर ली। दूसरी चीज क्या करी हमने, रिपोजिशन कर लिया। हम बार बार इस बात पे एम्फेसाइज कर रहे हैं क्योंकि पोस्टीरियर फैरिंक्स, ट्रैकिया, लैरिंक्स सारा एक लाइन में आ जाता है, तो लंग्स में जल्दी एयर वेंटिलेशन इफेक्टिव हो जाती है। तो हो सकता है जल्दी जल्दी में हमारा बच्चा पोजीशन हिल गई हो तो हमने रिपोजिशन कर लिया, नेक के स्लाइटली एक्सटेंडेड या फिर नीचे हमने शोल्डर रोल लगा दिया, रिपोजिशन। नेक्स्ट हमने क्या किया, सक्शन। इनिशियली भी हमने सक्शनिंग करी थी, पर हो सकता है सिक्रीशंस और आ गई हो बच्चे के माउथ में जो कि ऑब्स्ट्रक्ट कर रही हो, तो first mouth and then nose हमने सक्शनिंग जल्दी कर दी। फिर नेक्स्ट आता है ओपन माउथ। ये बहुत बारी होता है कि हम सब कुछ कर रहे हैं, कुछ नहीं हो रहा क्योंकि माउथ हमारा बंद है, तो from where will the effective ventilation go? तो हल्का सा चिन को नीचे पुश करेंगे and open the mouth, jaw thrust बोलते हैं, तो हम माउथ ओपन करेंगे। नेक्स्ट क्या होता है, slightly increase the pressure. Generally हमने देखा है कि जो हम प्रेशर दे रहे हैं वो fifteen to twenty centimetre H two O दे रहे हैं सब्सिक्वेंट ब्रेथ में, तो हल्का सा प्रेशर इंक्रीज करके देखेंगे, हो सकता है the child requires a little more pressure, तो हल्का सा हमने प्रेशर इंक्रीज कर दिया। और लास्टली हम क्या करेंगे, ऑल्टरनेटिव एयरवे, इसके बारे में हम बात करेंगे इसके बाद। ऑल्टरनेटिव एयरवे क्या होता है कि कई बारी मास्क और अम्बू बैग है वो इफेक्टिव नहीं होता, बच्चे को एक्चुअली chest compression नहीं चाहिए, heart rate is still more than hundred, it is not less than, heart rate is still less than hundred but not less than sixty, तो बच्चे को chest compression अभी नहीं चाहिए बट इफेक्टिव वेंटिलेशन भी नहीं हो पा रही। तो इस केस में क्या करेंगे, जो पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेशन है मास्क से ना देकर हम ऑल्टरनेटिव एयरवे डालेंगे, या तो हम ई टी ट्यूब डाल देंगे ऑल्टरनेटिव एयरवे में क्या होता है, या तो हम एंडोट्रेकियल ट्यूब डाल देंगे या फिर एक डिवाइस होती है L M A, laryngeal mask airway. तो या तो लैरिंजियल मास्क एयरवे डाल देंगे, उस पर हम अपना बैग अटैच कर देंगे, या ई टी डाल देंगे, क्योंकि क्या कई बार क्या होता है मास्क का पोजीशन सही नहीं बैठ रहा होता, ठीक है। तो लास्टली एम आर सोपा में हम ऑल्टरनेटिव एयरवे यूज करेंगे। तो क्या क्या कर सकते हैं, मास्क रीएडजस्टमेंट करनी है हमें, उसके बाद रिपोजिशन करना है चाइल्ड को, suctioning if required, mouth open करेंगे, प्रेशर हल्का सा इंक्रीज करेंगे, फिर भी बात नहीं बनी तो ऑल्टरनेटिव एयरवे यूज करेंगे। तो ये सारे हम करेक्टिव मेजर्स लेंगे। एक और इम्पॉर्टेंट टर्म है जो हमने डिस्कस नहीं करी, जिसे बोलते हैं E C, E C clamp. E C clamp क्या होता है कि जब हम आ, ये बच्चे को पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेशन दे रहे हैं, जो हमारी हाथ की पोजीशन है, जो हमने मास्क पे ऐसे रखते हैं, तीन उंगलियां नीचे, ये सी बन रहा है, ठीक है, ये सी बन रहा है, दिख रहा है सबको, this is C, and ये तीन फिंगर से ई बन रहा है, तो ई सी, ई सी क्लैंप। तो जैसे इधर इसने पकड़ा हुआ है, तीन फिंगर्स नीचे हैं और दो ऊपर, ठीक है, ऐसे, तो ई सी क्लैंप। तो what is E C clamp? E C clamp is the technique of holding the mask while we give P P V, positive pressure ventilation. तो उसे बोलते हैं ई सी क्लैंप। ये वर्ड को याद रखना है, सी ई या ई सी, ये याद रखेंगे। नेक्स्ट हम आते हैं, इतनी बात हो गई। इसमें एक इंपॉर्टेंट बात आपने क्या नोटिस करी है कि रिसक्सिटेशन देते हुए हम कहाँ पे खड़े हैं, हम बच्चे के हेड एंड पे खड़े हैं। ये हमेशा याद रखना है कि रिसक्सिटेशन देते हुए हम साइड्स में नहीं खड़े, हमारा हेल्पर साइड्स में खड़ा हुआ है, पर हम बच्चे के हेड एंड पे खड़े हुए हैं while giving the resuscitation. Next step पे आते हैं। अब हम आ जाते हैं आ, अगला हमारा जो ये था, इस पे इधर हम दोबारा पीछे जाते हैं, इधर तक हमने पहुंच गए। Ventilation corrective steps, M R SOPA हमने सब देख लिया, ऑल्टरनेटिव एयरवे यूज कर लिया, और थर्टी मिनट्स की हमने थर्टी सेकेंड्स की हमने इफेक्टिव वेंटिलेशन हमारी हो गई, इफेक्टिव पी पी वी, सब कुछ करेक्ट कर लिया, thirty seconds effective positive pressure ventilation दे दिया। फिर भी हमने हार्ट रेट चेक किया, heart rate goes down to less than sixty per minute. बढ़ा तो नहीं हमारा हार्ट रेट, पर और कम हो गया। तो this is the indication जहां पे हमें ऑलरेडी एंडोट्रेकियल इंट्यूबेशन करनी ही करनी है, और साथ में हमें chest compression शुरू कर देने हैं, chest compression plus ventilation.
और अब इधर हम क्या करेंगे, हंड्रेड परसेंट ऑक्सीजन लगा देंगे। वेंटिलेशन जो हम कर रहे हैं वो किससे कर रहे हैं, हंड्रेड परसेंट ऑक्सीजन, ठीक है। तो अब यहाँ पे ये हमारा नेक्स्ट स्टेप आ गया कि अगर वेंटिलेशन करेक्टिव स्टेप्स के बाद हमने effective P P V positive pressure ventilation दे दी, फिर भी heart rate is falling below sixty, so we will intubate the child and we would start chest compression plus ventilation. और वेंटिलेशन हमें कैसे करनी है, हंड्रेड परसेंट ऑक्सीजन इनलेट पे लगा देनी है। तो अब इस नेक्स्ट स्टेप की डिटेल्स पढ़ते हैं हम। इधर आ जाते हैं एंडोट्रेकियल इंट्यूबेशन। तो एंडोट्रेकियल इंट्यूबेशन करने के लिए हमें सबसे पहली इक्विपमेंट क्या चाहिए होती है, लैरिंगोस्कोप। तो ये आपका उसमें भी आया हुआ है पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन में। तो ये जो आपको इमेज दिख रही है, this is the image of laryngoscope. Laryngoscope कैसा है, ये स्ट्रेट ब्लेड। तो हम इंट्यूबेशन में क्या यूज करते हैं न्यूबॉर्न की, while resuscitation, straight blade laryngoscope. अब ब्लेड के साइजेस अलग अलग होते हैं, न्यूबॉर्न साइज अलग होता है, प्रीटर्म अलग होता है, टर्म अलग होता है, पीडियाट्रिक अलग होता है। तो प्रीटर्म में हमारा जनरली साइज रहता है जीरो और टर्म में रहता है जीरो टू वन, ठीक है। This is our blade size, laryngoscope blade size. तो ये दो ब्लेडें हैं जो हम यूज करते हैं। तो these are the laryngoscope, straight blade use करते हैं प्री टर्म में जीरो, टर्म में जीरो टू वन, कहीं बार जीरो जीरो साइज भी आता है। इधर से लाइट आती है, ये जो दिख रहा है छोटा सा, इधर से लाइट आती है, इसे बच्चे के मुंह में डालते हैं, लाइट दिखती है तो बच्चे को इंट्यूबेट कर देते हैं। इंट्यूबेट किस चीज से करते हैं वो हमारी नेक्स्ट स्लाइड पे है। इंट्यूबेट हम यूज करते हैं एंडोट्रेकियल ट्यूब। तो इस पे भी क्वेश्चन था कि कैसी एंडोट्रेकियल ट्यूब बच्चे में यूज करते हैं, नॉन कफ्ड। नॉन कफ्ड जो बड़े होते हैं ना, बड़ों के अंदर इधर को जो बड़े एडल्ट्स में या पीडियाट्रिक एज में हम करते हैं, इधर एक कफ होता है और साथ में ही ऐसे गया हुआ होता है जिससे हम उस कफ को इन्फ्लेट कर देते हैं। तो बच्चों में ऐसा यूज नहीं करते। बच्चों में हम क्या यूज करते हैं, नॉन कफ्ड ट्यूब यूज करते हैं। So we use a non cuffed straight endotracheal tube. अब इसमें क्वेश्चन इस पे भी आया हुआ है और क्वेश्चन किस पे आया हुआ है कि साइज क्या होता है। हमने हर जगह देख लिया कि न्यूबॉर्न का साइज अलग अलग होता है, हर चीज का, लैरिंगोस्कोप का साइज अलग है, मास्क अलग होते हैं, preterm mask, term mask, Ambu bag अलग होता है, प्रीटर्म, पीडियाट्रिक, एडल्ट। तो अब हम देखते हैं कि ट्यूब के साइजेस क्या क्या होते हैं जो हमारे पास उस वक्त अवेलेबल होने चाहिए। तो ये हमारे दो चीज़ों में डिवाइडेड हुए हैं, वेट के अकॉर्डिंग भी हमसे पूछा गया है एग्जाम में, जेस्टेशन एज के अकॉर्डिंग भी हमसे पूछा गया है, और ये है हमारा ट्यूब साइज। तो ये टेबल को बहुत अच्छे से याद रखेंगे। तो weight less than thousand, thousand to two thousand, Two thousand to three thousand या फिर मोर देन थ्री थाउजेंड यानी मोर देन थ्री के जी, ये ग्राम्स में है। ठीक है, चार हम पढ़ेंगे, चार साइजेस, इन पे क्वेश्चन है। Less than twenty eight weeks, twenty eight to thirty four weeks, thirty four to thirty eight weeks and more than thirty eight weeks. तो इन चार में हमने डिवाइड किया है। इसमें साइजेस क्या क्या हैं? अगर बच्चा लेस देन बच्चा अगर लेस देन थाउजेंड ग्राम्स का है या less than twenty eight weeker है तो साइज है टू पॉइंट फाइव मिलीमीटर। फिर नेक्स्ट आ जाता है three, three point five and four. तो हर वक्त ये बहुत इंपॉर्टेंट टेबल है, जब भी हम तैयारी करते हैं रिसक्सिटेशन की तो हमारे पास ये साइजेस अवेलेबल होने चाहिए। क्या क्या साइजेस हैं? Two point five, three, three point five and four. तो according to the gestation age बच्चे की हम ये साइजेस निकाल के रखते हैं। ये साइज कहाँ का है, ये डायमीटर कहाँ का है, ये बाहर का डायमीटर है या अंदर का डायमीटर है? Again an important question. Ma'am ये साइज क्या है? एक तो इसके अंदर भी है और एक ये इसके बाहर भी है। तो आपने हमें कहाँ का डायमीटर बोला है? Two point five, inner diameter. So ये जो हमारा ट्यूब साइज होता है, tube size is always according to the inner diameter. Endotracheal tube size is equal to the inner diameter of the tube, ये भी जानना जरूरी है। ठीक है, तो ये बात हो गई हमारी एंडोट्रेकियल ट्यूब की। हमने एंडोट्रेकियल इंट्यूबेशन कर दिया बच्चे का। उसके बाद हमने क्या स्टार्ट किया? एंडोट्रेकियल इंट्यूबेशन के लिए हमें लैरिंगोस्कोप रिक्वायर्ड हुआ, हमें एंडोट्रेकियल ट्यूब रिक्वायर्ड हुई, इसकी हमने डिटेल्स पढ़ी हैं। क्वेश्चन आपका आया हुआ है I think two thousand to three thousand वाला बच्चे का कितना साइज uh, होना चाहिए ट्यूब का, तो that was the three point five was the answer. Next हमने शुरू किया chest compression. इस पे भी बहुत सारे क्वेश्चंस आए हुए हैं, पिक्चर बेस्ड क्वेश्चंस भी आए हुए हैं। chest compression सबसे पहले दो मेथड्स होते हैं chest compression करने के लिए, तो इमेज आइडेंटिफिकेशन में आया था, this is the two thumb technique and this is the two finger technique. तो सबसे पहले तो ये हमारी इमेज बेस्ड हो गई। ये क्या है? टू थंब टेक्निक से chest compression कर रहे हैं, और दूसरा क्या है? टू फिंगर टेक्निक से chest compression कर रहे हैं। सिंपल आया था ये, इन्हें आइडेंटिफाई करना। Two finger technique chest compression. एक जगह में दोनों चीजें ऑप्शन में नहीं थी, तो उसमें था एक्सटर्नल कार्डियक मसाज, तो this is also known as external cardiac massage. ठीक है, उस पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन में दोनों ही ऑप्शन नहीं थे, बताया था, लिखा हुआ था आइडेंटिफाई this, तो ना तो टू थंब टेक्निक था ऑप्शन में, ना टू फिंगर टेक्निक था, तो the answer was external cardiac massage.
बाहर की तरफ से कार्ड बाहर की तरफ से हार्ट को स्टिमुलेट करना, एक्सटर्नल कार्डियक मसाज। तो ये हो गया chest compression. अब बच्चे के कौन से पार्ट पे chest compression करते हैं उस पे भी क्वेश्चन आया हुआ था। तो एरिया कौन सा है जिस पे करते हैं is lower one third of sternum, lower one third of sternum. This was again a question. Lower one third of sternum पे हम करेंगे chest compression. कितनी डीप जाएंगे chest compression करते हुए? One third of the A P diameter, one third of A P antero posterior, मतलब बच्चे का one third of the A P diameter हमें chest compression करना है। Here while doing lower one third sternum पे जब हम कर रहे हैं, we should avoid xiphisternum क्योंकि that can result in fracture. तो xiphisternum को avoid करना है, we should avoid xiphisternum. ठीक है। अब नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आया था कि रेशो क्या होती है, chest compression और वेंटिलेशन हम कर रहे हैं तो उन दोनों की रेशो कितनी होगी? तो ratio is three is to one, one two three one breath, one two three one breath. तो three chest compression and one ventilation, chest compression is to ventilation की रेशो। ये पूरा इसमें मैं स्क्वायर बना रही हूँ, इसे अच्छे से स्टार मार्क्ड क्वेश्चन। रेशो कितनी है? Three is to one, three chest compression, one two three and one breath, one two three and one breath. So three chest compression and one ventilation. यहीं पे एक और क्वेश्चन आया हुआ है कि how many chest compression is to ventilation in one minute. एक मिनट में कितना का रेशो होना चाहिए? हमने पढ़ा था जब हम पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेशन दे रहे हैं तो forty to sixty breaths per minute जहां क्वेश्चन आया हुआ था। सिमिलरली इसमें वन मिनट में कितना होना चाहिए chest compression is to ventilation? The answer is ninety is to thirty. Ninety chest compression और thirty ventilation, that is the ratio of again three is to one. ठीक है, ये याद रखेंगे, that is again the ratio of three is to one. ठीक है, यहाँ पे भी क्वेश्चन था। अब ये बात हो गई, हमने दे दिया chest compression और वेंटिलेशन। हमने पिछली क्लास में पढ़ा था कि अब next time heart rate check करने से पहले हमें कितनी देर तक देना है chest compression is to ventilation for a total of one minute.
कितनी देर तक देना है? For a total of one minute. इधर आ जाते हैं, हमने इंट्यूबेशन कर दी, chest compression चालू कर दिया थ्री is to one की रेशो पे और वेंटिलेशन चालू कर दी। अब नेक्स्ट हमें क्या करना है, वन मिनट हो गया, ठीक है, till the heart rate is less than sixty per minute. तो इस केस में हम क्या करते हैं, in this case we give adrenaline. Very very important, जिस पे बार बार क्वेश्चन आया हुआ है। In this case we give adrenaline. तो now let's learn the details of the drugs that are used in pregnancy, that are used in resuscitation. Drugs used in resuscitation. तो हमारा सबसे पहला ड्रग है इधर एड्रेनालिन, ठीक है। एड्रेनालिन इंडिकेशंस क्या क्या हैं, जो मैंने बोला है उसी को वर्ड्स में लिख रही हूँ। Heart rate less than sixty per minute after thirty seconds of effective P P V, effective positive pressure ventilation thirty seconds तक दे दी, and one minute of chest compression and ventilation with hundred percent F I, uh, oxygen F I O two. तो ये हमारी है इंडिकेशन। अगर हार्ट रेट रहता है सिक्सटी से लेस, हम थर्टी सेकेंड्स तक पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेशन दे चुके हैं और एक मिनट तक chest compression वेंटिलेशन दे चुके हैं थ्री is to one की रेशो में हंड्रेड परसेंट ऑक्सीजन के साथ, तब भी heart rate less than sixty है तो हम देंगे एड्रेनालिन। ऐसी दिखती है एड्रेनालिन की बॉटल। क्वेश्चन क्या आया हुआ है इसके ऊपर? क्वेश्चन आया हुआ है कि क्या है इसकी डोज और क्या है इसकी concentration. Very very important. So the dose is zero point zero one to zero point zero three milligram per kilogram of one is to ten thousand. तो डाइल्यूशन इसका one is to ten thousand है एंड डोज है zero point zero one to zero point zero three milligram per kilogram और one is to ten thousand. ये हमें अच्छे से याद। तो अब इससे हमने डोज देख ली। नेक्स्ट हम आ जाते हैं रूट क्या होता है, ये देते कैसे हैं। तो the preferred route is, हमने लास्ट क्लास में बात करी थी umbilical vein, umbilical vein which is the I V route, ठीक है। तो preferred route is umbilical vein, इस पे भी क्वेश्चन आया हुआ है।
And this is the I V route. Other routes क्या है? हम इंट्राऑशियस भी दे सकते हैं, बोन के थ्रू दे सकते हैं अगर हमें अम्बिलिकल when नहीं मिल रही है उस वक्त, हमने नहीं डाल पा रहे हैं, या एंडोट्रेकियल भी दे सकते हैं। अभी तक क्वेश्चन नहीं आया है कि एंडोट्रेकियल की डोसेज क्या है, फिर भी हम इधर बात कर लेते हैं एंडोट्रेकियल की डोसेज क्या है। स्ट्रेंथ सेम रहेगी one is to ten thousand. Dose क्या है, क्योंकि हम आईवी दे रहे हैं तो डायरेक्ट जा रहा है ब्लड में, एंडोट्रेकियल के थ्रू दे रहे हैं तो कुछ एंडोट्रेकिया ट्यूब में चिपक गया, कुछ राइट में गया, कुछ लेफ्ट में गया, तो ऑब्वियसली एड्रेनालिन की डोज थोड़ी सी बढ़ जाएगी। तो जब हम एंडोट्रेकियल के थ्रू दे रहे हैं तो dose is zero point zero five to zero point one milligram per K G of one is to ten thousand वाला डाइल्यूशन। ठीक है, इस पे क्वेश्चन नहीं आया है पर पूछ सकते हैं। आपका ये ऑप्शन था उसमें जीरो पॉइंट, इसी बार के मेंस में zero point zero one milligram per K G और one is to ten thousand adrenaline की डोज है, ये याद रखना है। एंड इधर अगर पूछा जाए कि इसकी डोज क्या है, थोड़ी हायर डोज याद होती है तो इधर पॉइंट जीरो वन है तो इधर पॉइंट वन हो जाता है milligram per K G of one is to ten thousand of adrenaline, याद रखना है। इधर एक हल्का सा ट्रिकी पॉइंट है, एम एल पर केजी में इसकी डोज क्या होती है? तो M L per K G very very important, M L per K G में हो जाती है zero point one to zero point three M L per K G of one is to ten thousand. You never know कि ये क्वेश्चन चेंज फॉर्म में आ जाए। मिलीग्राम पर केजी में point zero one, M L per K G में पॉइंट वन, ये इतना अच्छे से याद रखना है, this you have to remember. अब पहला ड्रग हमने पढ़ लिया जो हम देते हैं रिसक्सिटेशन के वक्त, that is adrenaline. What is the second drug that we give during resuscitation? Second drug that we give during resuscitation is normal saline. हमने पिछले लेक्चर में बात करी थी कि अगर हमने एड्रेनालिन भी दे दिया, still the child is not responding, response क्या होगी एड्रेनालिन देने पे? रिस्पॉन्स वुड बी टैकीकार्डिया। ये पूछा गया है कि जब आपने एड्रेनालिन दी तो आपको कैसे पता चलेगा कि बच्चा रिस्पॉन्ड कर रहा है, तो इसकी रिस्पॉन्स क्या होती है एड्रेनालिन देने पे? इंक्रीज इन हार्ट रेट या टैकीकार्डिया। हार्ट रेट जो डिक्रीज हुआ हुआ था वो इंक्रीज हो जाएगा, इंक्रीज इन हार्ट रेट या tachycardia. This is the response of giving adrenaline, ये याद रखना है, इस पे क्वेश्चन आया हुआ है। Again I mark it star marked.
अगली ड्रग क्या देते हैं? हमने बोला था कि अगर एड्रेनालिन भी हमने दे दी है फिर भी हार्ट रेट इंक्रीज नहीं हो रहा है, so we should think about two things, either hypovolemia या फिर न्यूमोथोरैक्स। न्यूमोथोरैक्स तो we put a needle in the second intercostal space ताकि रिलीज हो जाए एयर जो ट्रैप हुई है, then the child will respond. अगर बच्चे को हाइपोवॉलीमिया है, इंडिकेशन क्या है? हाइपोवॉलीमिया या एक्सेसिव ब्लड लॉस, तो इस केस में हम देंगे नॉर्मल सलाइन। तो क्वेश्चन था कि which of the following fluids is to be given during hypovolemia in case of resuscitation. तो ऑलवेज अगर बच्चे को शॉक में है या बच्चे को हाइपोवॉलीमिया हो रहा है तो we use normal saline. तो answer was normal saline. Dose कितनी होती है? In general ten M L per K G होती है, but can be gone up to twenty M L per K G. In case बहुत ज्यादा ब्लड लॉस है तो कौन सा ब्लड देंगे? अगर ब्लड ट्रांसफ्यूजन की जरूरत पड़ती है और हमारे पास बच्चे का ब्लड ग्रुप नहीं है, so we always use O negative, O R H negative blood group to transfuse the baby. ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, अच्छे से याद कर लो। नॉर्मल सलाइन देते हैं, second kind of drug, and O negative blood group देते हैं अगर ब्लड ट्रांसफ्यूजन की जरूरत पड़े। थर्ड ड्रग हम कौन सा देते हैं? Third drug is naloxone. ये याद रखना है, कब देते हैं बस इतना याद रखना है, नाम सुना होना चाहिए कि एक ड्रग है जो हम रिसक्सिटेशन में देते हैं जिसे बोलते हैं naloxone. Once the baby stabilized हम तब ये ड्रग देते हैं। कब देते हैं? अगर मदर हैज टेकन ऐसा कोई ड्रग जिससे रेस्पिरेटरी डिप्रेशन हो रहा है, mother has taken a drug within four hours before delivery, within four hours before delivery that has caused respiratory depression. ठीक है, ऐसी कोई मदर की हमें हिस्ट्री मिल रही है कि उसने ऐसा कोई ड्रग लिया है जिसकी वजह से रेस्पिरेटरी डिप्रेशन हो रहा है, तो बच्चे को एक बार जब हमने स्टेबलाइज कर लिया तो हम देते हैं नेलोक्सोन। ठीक है, ये हमें याद रखना है। जनरली ओपियोइड्स के केस में होता है, अगर मदर ने ओपियोइड लिए हुए हैं, कौन से, अगर ये क्वेश्चन भी हो सकता है कि अगर मदर ने डिलीवरी से जस्ट पहले ओपियोइड लिया हुआ है तो हमें बच्चे को कौन सी ड्रग देनी है? नेलोक्सोन देनी है। Preferred route is I V, I V नहीं हो रहा तो I am भी दे सकते हैं।
तो ये हो गई ड्रग्स की बात। नेक्स्ट बात क्या है कि हमें कितनी देर तक रिसक्सिटेशन करना है। हम बच्चे को रिसक्सिटेट कर रहे हैं, हमें कब तक कंटिन्यू करना है। So we should continue resuscitation for a total of twenty minutes. अगर ट्वेंटी मिनट्स में कोई भी रिस्पॉन्स नहीं आई, so we should stop doing resuscitation. Of course अगर रिस्पॉन्स है कि less than sixty heart rate is still there, आ गया है हार्ट रेट हंड्रेड से लेस है, हम एफर्ट्स कर रहे हैं, so we should continue. But अगर कोई रिस्पॉन्स नहीं आई till twenty minutes, so we should withhold resuscitation. Now ऐसी कौन सी इंडिकेशंस हैं जिसमें हमें रिसक्सिटेशन नहीं देनी है? अगर बच्चा पैदा हो रहा है और हमें रिसक्सिटेशन स्टार्ट ही नहीं करनी है, if the gestational age at birth is less than twenty-two weeks. See, this is, ये एक रिटन नॉर्म नहीं है, ये हॉस्पिटल टू हॉस्पिटल नॉर्म है। तो या तो ट्वेंटी टू वीक्स से कम का बच्चा हुआ है, क्योंकि हमें पता है वायबिलिटी की एज नहीं है ये, तो हम डिसाइड कर सकते हैं। सेकंड है कि अगर gestational age at birth twenty two to twenty four weeks है, तो we can discuss with the care givers. ठीक है, केयर गिवर्स से डिस्कस कर सकते हैं कि this is the age, this is the percentage of survival, तो do you want us to resuscitate the baby when the baby is born, ये डिस्कस कर सकते हैं। थर्ड क्या है, कोई सीवियर कंजेनाइटल मैलफॉर्मेशन है जिसके बाद हमें पता है कि बच्चा नहीं जिंदा रहेगा, तो उस केस में भी हम केयर गिवर्स से डिस्कस कर सकते हैं। एग्जाम्पल एनेनकेफेली, एनेनकेफेली जिसमें ब्रेन डेवलपमेंट बिल्कुल नहीं होता, तो उस केसेस में हम पेरेंट्स से डिस्कस कर सकते हैं। लास्ट is कोई जेनेटिक डिसऑर्डर है जो कि हमें पता है लाइफ टेकिंग है, पहले से हमें पता है एक लाइफ टेकिंग जेनेटिक डिसऑर्डर है जिससे बच्चा सफ़र कर रहा है, like for example trisomy thirteen है, तो उसमें हम एक्सप्लेन कर सकते हैं कि एक साल तक इतने प्रतिशत बच्चों की डेथ हो ही जाती है, तो इसमें भी पेरेंट्स डिस्कस करेंगे। तो इसमें सब में हमें डिस्कशन करनी है केयर गिवर्स से, कोई सेट नॉर्म नहीं है, कोई इंडिकेशन ऐसा नहीं है कि हमें विदहोल्ड करनी ही करनी है। पेरेंट्स को पूरा एक्सप्लेन कर देंगे कि आपका बच्चे को बिल्कुल भी ब्रेन डेवलपमेंट नहीं है, जीरो ब्रेन है बच्चे के में या बहुत कम डेवलपमेंट है, तो क्या आप चाहते हैं हम बच्चे को बचाएं, ये बच्चे की आगे की ज़िंदगी है, दस दिन जिए बीस दिन जिए, जितना हमारे पास डाटा है उसके according we explain to the care givers and then we wait for their choice.
तो ये हमारी सारी बात हो गई है रिसक्सिटेशन की। नेक्स्ट हम आते हैं एपगार स्कोर पे। Very very important. Apgar score से क्या समझते हैं हम? ये एक एपगार स्कोर है जो हम करते हैं ड्यूरिंग रिसक्सिटेशन टू सी हमारे रिसक्सिटेशन एफर्ट्स कैसे चल रहे हैं। ठीक है, तो एपगार स्कोर is done, इस पे क्वेश्चन था at one minute then at five minutes. ठीक है, during after birth one minute पे करते हैं और फाइव मिनट्स पे करते हैं। नॉर्मल कितना होता है? Anything more than seven is normal. ठीक है, four to seven is moderate and moderate asphyxia, ये मैं फाइव मिनट्स का स्कोर बता रही हूँ। And zero to three at five minutes, at five minutes अगर बच्चे का स्कोर मोर देन सेवन है तो वो नॉर्मल है, जीरो फोर टू सेवन है मॉडरेट एस्फिक्सिया है, और फाइव मिनट्स पे अगर जीरो टू थ्री है तो यानी सीवियर एस्फिक्सिया है। ये हमें याद रखना है। ठीक है, ये फाइव मिनट्स पे ये स्कोरिंग है। तो क्वेश्चन आया हुआ था इस पे, at five minutes zero to three है तो क्या इंडिकेट करता है एपगार स्कोर? एपगार स्कोर इंडिकेट करता है severe asphyxia at five minutes. ठीक है, and increase mortality, chances of mortality increase हो जाते हैं, ये प्रेडिक्ट करता है। जब हम रिसक्सिटेशन के बाद एपगार स्कोर करते हैं बार बार तो हमें क्या इंडिकेशन मिलता है कि हमारे रिसक्सिटेटिव एफर्ट्स को चाइल्ड रिस्पॉन्ड कर रहा है या चाइल्ड हमारे रिसक्सिटेटिव एफर्ट्स को रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा है। So this is about the Apgar score. अगर फाइव मिनट्स पे भी Apgar score is less than seven, Apgar score is less than seven तो हम रिपीट करते हैं। तो repeat after every five minutes, हर पांच पांच मिनट पे करते हैं till thirty minutes, till thirty minutes या till it is more than seven. ठीक है, तो अब क्वेश्चन था कि हम एपगार स्कोर कब करते हैं, तो एक मिनट पे करते हैं जन्म के और पांचवें मिनट पे करते हैं। पांचवें मिनट पे अगर लेस देन सेवन है तो हर पांच पांच मिनट पे करते हैं तीस मिनट तक या जब तक मोर देन सेवन नहीं आ जाता। अगर पांच मिनट का जो स्कोर है वो मोर्टेलिटी इंडिकेशन के लिए होता है, वो एस्फिक्सिया इंडिकेशन के लिए होता है। Four to seven is moderate asphyxia और less than three, zero to three score है तो it is severe asphyxia.
अब इस टेबल को बहुत ही अच्छे से हमें लर्न करना है क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस आए हुए हैं, सबकी फुल फॉर्म्स पे भी आए हुए हैं कि what does A stand in Apgar, what does G stand in Apgar. ठीक है, तो अब हम स्टार्ट करते हैं। एपगार, ये हमने एक निमोनिक बनाया हुआ है। ए से होता है अपीयरेंस, अपीयरेंस यानी स्किन कलर। तीन हमने इन्हें स्कोर दिया हुआ है, zero one two, zero one two. पूरा बच्चा अगर नीला है तो जीरो स्कोर, साइनोटिक, या पूरा बच्चा सफेद पड़ा हुआ है, पेल है, तो भी जीरो स्कोर है। अब हमने पढ़ा था एक्रोसाइनोसिस क्या होता है, पूरा बच्चा पिंक है, सिर्फ हाथ पैर ठंडे होने के कारण नीले हैं। तो अगर सिर्फ पेरिफेरल साइनोसिस या एक्रोसाइनोसिस है तो score is one, and if the baby is completely pink then the score is two. तो zero one two, A for appearance यानी skin colour, P for pulse, तो पल्स हमें पता है more than hundred is normal. तो अगर there is no pulse, no pulse in the child, the score is zero. Pulse is less than hundred, the score is one, and if the pulse is more than hundred, hundred to one sixty is the normal, then the score is two. Zero one two, pulse या हार्ट रेट, जीरो पे जीरो, वन पे लेस देन हंड्रेड, टू पे हंड्रेड टू वन सिक्सटी। जी किसके लिए स्टैंड होता है? ग्रिमेस। ग्रिमेस से क्या आप समझते हैं? Reflex irritability. If we stimulate the child, या तो वो कोई रिस्पॉन्स दे रहा है या नहीं दे रहा। अगर बिल्कुल कोई रिस्पॉन्स नहीं दे रहा, हमने उसे टिकलिंग करी, जीरो रिस्पॉन्स है तो जीरो स्कोर है। हल्का सा आ, ऐसे हल्का सा किया तो वन रिस्पॉन्स है, ग्रिमेस और वीक क्राई तो वन है। पर अगर अच्छे से हिलना डुलना चालू हो गया, फुल रोना चालू हो गया तो स्कोर है टू। तो ग्रिमेस या reflex irritability zero, no response, one, हल्का उइया किया, टू, पूरी अच्छी तरह से रोया। फिर हमारा एपगार का जो सेकंड ए है, फर्स्ट ए होता है appearance, skin colour, second A है एक्टिविटी, टोन कैसी होती है। हमने पढ़ा था कि बच्चा नॉर्मली फ्लेक्शन, यूनिवर्सल फ्लेक्शन में रहता है। अगर तो यूनिवर्सल फ्लेक्शन में है तो टू पॉइंट है, पूरे हाथ पैर सुकड़े हुए हैं। अगर पूरे ऐसे पड़ा हुआ है, बिल्कुल फ्लैसिड, हाथ पैर बिल्कुल फैले हुए पड़े हैं, there is no tone, zero tone, flaccid या फ्लॉपी बच्चा बोलते हैं जिसे, तो स्कोर is zero. अगर there is some flexion, हल्का बहुत फ्लेक्शन है तो स्कोर is one. तो नेक्स्ट ए हमारा क्या हुआ? Activity which corresponds to tone. ये हमने याद रखने के लिए बनाए हुए, A for appearance, P for pulse, G for grimace. Next A से हमारा activity which is for tone. तो बिल्कुल ही फ्लैसिड पड़ा हुआ है बच्चा, बिल्कुल ही हल्का ढीला छोड़ा हुआ है शरीर को, तो जीरो, हल्का बहुत फ्लेक्शन है वन, और सारे लिम्स फ्लेक्स्ड है तो टू। लास्टली रेस्पिरेशन, अगर बच्चा सांस नहीं ले रहा है, एपनिक है, तो the score is one. Gasp कर रहा है, गहरी गहरी सांसें ले रहा है या धीरे धीरे इरेगुलर ब्रीदिंग पूरे अच्छे से ब्रीदिंग नहीं ले रहा है तो the score is one. और अगर स्ट्रॉन्ग क्राई कर रहा है, अच्छे से रो रहा है, सांस ले रहा है, तो स्कोर is to. तो एपगार निमोनिक का appearance, pulse, grimace, activity, respiration अच्छे से याद करनी है टेबल, क्योंकि इस पे क्वेश्चन आए हुए हैं। इंपॉर्टेंट बात हमें इधर क्या क्या रखनी है याद, it is respiration not respiratory rate. ठीक है, इस पे बहुत बारी क्वेश्चन आए हुए हैं कंफ्यूजिंग, आगे मैंने एक दो एमसीक्यूज भी डाले हुए हैं तो वो हम देखेंगे। हम बच्चे की रेस्पिरेशन देखते हैं कि एपनिया है या बच्चा धीरे धीरे इरेगुलर ब्रीदिंग कर रहा है या अच्छे से रो रहा है। रेस्पिरेटरी रेट नहीं देखते कि लेस देन वन है, लेस देन टू है, लेस देन थ्री है, रेस्पिरेटरी रेट नहीं देखते। ठीक है, तो ये हो गया आपका एपगार के बारे में। अब बढ़ते हैं कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज के लिए। उससे पहले एक शॉर्ट टॉपिक डिस्कस कर लेते हैं। पहले भी हमने बात करी है कि जब इनिशियली हम बच्चा पैदा होने वाला होता है तो हम डिसाइड करते हैं umbilical cord management plan. So what is delayed cord clamping? जब हम कॉर्ड को क्लैंप कर रहे होते हैं when the child is born, तो हम उसे thirty to sixty seconds delay कर देते हैं। पहले नहीं करते थे, पर अब स्टडीज करी गई और देखा गया कि it is beneficial. तो thirty to sixty seconds delay करते हैं कॉर्ड क्लैंप को, यानी क्लैंप लगाने से पहले, बच्चे का क्लैंपिंग करने से पहले thirty to sixty seconds delay करते हैं। पहली बात, इसके बेनिफिट्स क्या हैं? जब हम ये डीले कर देते हैं तो बच्चे को thirty to forty M L of extra blood मिलता है। ठीक है, सेकंड क्या होता है, बच्चे को thirty five grams around extra iron मिलता है। अब इससे क्या क्या बेनिफिट होता है? एक्स्ट्रा ब्लड मिला है तो बीपी बच्चे का स्टेबलाइज हो जाता है, स्टेबलाइज बीपी रहता है। नेक्स्ट चीज क्या है, Decrease anaemia at three to six months. Three to six months बच्चा प्रोन होता है एनीमिया के लिए, तो थ्री टू सिक्स मंथ्स के बच्चा जब होगा तो उसमें डिक्रीज चांसेस ऑफ एनीमिया हो जाएगा क्योंकि आयरन रिजर्व बढ़ गया है। लास्टली जो प्रीटर्म बच्चे हैं, प्रीटर्म बच्चों में इंट्रावेंट्रिकुलर हैमरेज के चांसेस होते हैं, वेंट्रिकल्स में हैमरेज होने के वो डिक्रीज हो जाते हैं, डिक्रीज इंट्रावेंट्रिकुलर हैमरेज। एंड कुछ स्टडीज में ये भी देखा गया है, अगर आपके पास ऑप्शन है तो decrease chances of necrotizing enterocolitis. Necrotizing enterocolitis की अभी हम क्लास करेंगे। क्या होता है, ये एक तरह की प्रॉब्लम है, स्टमक की प्रॉब्लम है, जहाँ की स्टमक की इंटेस्टाइन्स में ब्लड डिक्रीज होने के कारण प्री टर्म्स में uh, जो इंटेस्टाइन्स हैं वो रॉटन हो जाती हैं। सिंपल टर्म्स में याद रखो। तो एंटेर नेक्रोटाइजिंग एंटेरोकोलाइटिस के चांसेस डिक्रीज कर देगा। तो this is important, this is the benefit. इस पे क्वेश्चंस आए हुए हैं, हमें करनी होती है डिलेड कॉर्ड क्लैंपिंग। ये हम इतना डिस्कस कर चुके थे। आज मैंने दोबारा क्यों ये टॉपिक लिया, क्योंकि इसमें एक जगह मैंने क्वेश्चन देखा, इसके बेनिफिट्स तो हमने पढ़ लिए, डिसएडवांटेजेस क्या क्या हैं हमने पिछली बार डिसएडवांटेजेस नहीं देखी थी। एसिम्टोमैटिक हाइपो एसिम्टोमैटिक पॉलीसाइथीमिया, ये था आंसर। उसमें पूछा था what is the disadvantage of doing delayed cord clamping. क्या होता है पॉलीसाइथीमिया? सिंपल याद रखिए, खून बढ़ जाना। तो जब हम डिलेड कॉर्ड क्लैंपिंग कर रहे हैं तो बच्चे में एक्स्ट्रा खून जा रहा है, तो कई बार बच्चे में वो खून ज्यादा हो जाता है, पर वो सिम्टोमेटिक होता है नहीं, सिम्टोमेटिक नहीं होता, एसिम्टोमेटिक खून बढ़ जाना बच्चे के अंदर। तो ये ऑप्शन में था what are the disadvantages, symptomatic polycythaemia, asymptomatic polycythaemia was the answer. Increase chances of jaundice, ठीक है, not well proven, but कुछ स्टडीज में देखा गया है कि क्योंकि इंक्रीज ब्लड आ गया, अगर बच्चे को jaundice already prone to jaundice है बच्चा, तो शायद जॉन्डिस की इंटेंसिटी बढ़ जाए, तो इंक्रीज चांसेस ऑफ जॉन्डिस। तो ये दो इसके थे साइड इफेक्ट। एक नई टर्म आई है intact cord milking, I C M, intact cord milking क्या होता है ये अभी तक एग्जाम में आई नहीं है, बट जो टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री की लेटेस्ट गाइडलाइंस है उसमें उसने बोला है, अमेरिकन एसोसिएशन ऑफ पीडियाट्रिक की जो गाइडलाइंस हैं ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री की अभी रिलीज होंगी, तो उनमें बताया है कि हम ऐसे बच्चों में जहां रिसक्सिटेशन रिक्वायर्ड है, हम डिलेड कॉर्ड क्लैंपिंग नहीं कर सकते, हमें तुरंत क्लैंप करना है और बच्चे को रिसक्सिटेट करना है, तो क्लैंप करने से पहले हम ब्लड को मिल्क कर दें बच्चे की तरफ, ठीक है, जैसे गाय का ऐसे ऐसे निचोड़ते हैं दूध, मिल्किंग बोला है इसलिए मिल्किंग टर्म यूज किया है। ऐसे ही जो कॉर्ड को क्लैम्प करने से पहले जल्दी से ब्लड को एक सेकंड में बच्चे की तरफ मिल्क कर दें, तो intact cord milking is now allowed, it is now proved कि कर सकते हैं जिन बच्चों में रिसक्सिटेशन की रिक्वायरमेंट है, require resuscitation and delayed cord clamping can not be done, and delayed cord clamping हम नहीं कर सकते। ठीक है, तो उन बच्चों में याद रखना है बस इस टर्म को कि हमने सुना हुआ है, इंटैक्ट कॉर्ड मिल्किंग एक टर्म है, हमारे कानों से गई हुई है। ठीक है, require resuscitation and delayed cord clamping can not be done, उनमें हम आई सी एम कर सकते हैं। Intact cord milking contraindicated in less than twenty eight weeks of gestation, अगर अट्ठाईस हफ्ते से कम का बच्चा है तो उसमें नहीं करेंगे। ठीक है, इतनी इतनी बातें याद रखनी है हमें डिलेड कॉर्ड क्लैंपिंग में। हमने क्या क्या किया कि thirty to sixty seconds delay करना होता है, एक्स्ट्रा ब्लड आ जाता है thirty to forty M L, extra iron आ जाती है, एनीमिया के चांसेस कम हो जाते हैं, बच्चे को थोड़ा एक्स्ट्रा खून मिल जाता है, मदर ये एनीमिया के चांसेस कम हो जाते हैं थ्री टू सिक्स मंथ्स पे, और प्रीटर्म बच्चों में इंट्रावेंट्रिकुलर हैमरेज और नेक्रोटाइजिंग एंटरोकोलाइटिस के चांसेस भी कम हो जाते हैं। डिसएडवांटेज कुछ स्टडीज में पाई गई है कि एसिम्टोमेटिक पॉलीसाइथीमिया होता है, उससे हमें कोई चिंता की बात नहीं है, और शायद कुछ बच्चों में जॉन्डिस के प्रोन है जो ऑलरेडी हल्की सी इंटेंसिटी बढ़ जाती है। ठीक है, एक टर्म आई है इंटैक्ट कॉर्ड मिल्किंग, नई टर्म है। उन बच्चों में जहाँ रिसक्सिटेशन है, जहाँ हम डीले नहीं कर सकते, तो जल्दी से बच्चे की तरफ मिल्क कर दिया ब्लड और क्लैंप कर दिया। तो ऐसे बच्चों में जहाँ पे हम डीलेड कॉर्ड क्लैंपिंग नहीं कर सकते, उन बच्चों में इंटैक्ट कॉर्ड मिल्किंग कर सकते हैं। गाइडलाइंस आएंगी, then I will tell you whether it has been published, yet to be published. Okay, so अपने दिमाग में ये टर्म सुनी हुई है हमने, हमें याद रखना है। क्विकली क्वेश्चंस देख लेते हैं, अब हम सारे सॉल्व कर सकते हैं। During resuscitation, shoulder roll is placed on the baby's shoulder to slightly extend the neck because it brings the posterior pharynx, larynx and trachea in one line. ये हम बार बार बोल चुके हैं। Facilitate drainage from the mouth, no. Air will, more air will pass, no. It promotes inspiration, expiration, no. ये एक लाइन में ले आता है posterior pharynx, trachea, larynx को, ताकि वेंटिलेशन अच्छी हो। Which of the following includes immediate immediate step क्या है रिसक्सिटेशन में? हम चेस्ट को स्क्वीज करते हैं क्या? नहीं करते। सोडा बाइकार्ब देते हैं। ड्रग्स हमने पढ़े थे, क्या क्या देते हैं? एड्रेनालिन, नेलोक्सोन या नॉर्मल सलाइन। सक्शन, बेबी की स्टमक को सक्शन करते हैं क्या ओजी ट्यूब डाल के? नहीं। एन जी या नेजोगेस्ट्रिक ट्यूब डाल के? नहीं। Clearing oral and nasal airway. तो इमीडिएट स्टेप, ये वर्ड याद आ गया, हमने पढ़े थे routine care and then immediate steps. तो clearing, suctioning is a part of immediate step, यानी क्लियरिंग the airway, ये याद रखना है।
Next question है, which is the ideal route for administration of the drugs to the newborn? Umbilical artery नहीं, एंडोट्रेकियल नहीं, इंट्राऑशियस नहीं, ये दोनों ऑप्शनल हैं, बट आइडियल रूट क्या है? Umbilical when. बार बार पढ़ चुके ये हम, umbilical vein is the ideal route. Cut section of this picture, इसके बारे में हमने बात नहीं करी अभी तक। अगर हम अम्बिलिकल कॉर्ड को काटते हैं तो हमें क्या दिखता है? हमें दिखती है दो आर्टरी एंड दो वेन. ये अम्बिलिकल कॉर्ड की पिक्चर है जिसपे लगा हुआ है क्लैंप। तो वो पूछ रहा है अगर हम इसे काटते हैं तो हमें क्या दिखेगा, तो ये है इसका कट सेक्शन। हमें दो आर्टरीज और एक वेन दिखती है। जनरली ऐसे होती है ये दो आर्टरीज, स्माइली के फॉर्म में हम आ, बहुत लोग इसे डिपिक्ट करते हैं। दो आर्टरीज और एक वेन होती है। So this is two arteries and one vein. ये बार बार पूछा गया है। इसके अंदर अंदर हम क्या करते हैं, umbilical vein catheterization, U V C cannula डालते हैं, U V C umbilical vein catheterization, जिसके थ्रू हम ड्रग्स दे सकते हैं। अब इसमें एबनॉर्मेलिटी क्या हो सकती है? एबनॉर्मेलिटी हो सकती है वन आर्टरी, हमें दिखे one artery one vein. Rounds पे मैं मोस्टली चेक करती हूँ कि बच्चे के दो आर्टरीज है एक वेन है या वन आर्टरी वन when है। तो इन केसेस में जहाँ वन आर्टरी वन when है, we go for U S G K U B, क्योंकि in some cases it is associated with renal agenesis. Renal अच्छे से डेवलप नहीं हुआ होता बच्चे का, जो रीनल किडनी होती है, रीनल सिस्टम होता है, वो अच्छे से डेवलप नहीं हो, हुआ हुआ फ्यू केसेस में, ऐसा नहीं है हर केस में, it might be a normal association, but देखा गया है कि जब भी मुझे मिलता है एक आर्टरी एक वेन, मैं you ultrasound K U B कराती हूँ, because it has been found to associated with renal agenesis, kidney system अच्छे से डेवलप ना होना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, all of the following drugs can be administered through endotracheal tube except, ये हमने पढ़ लिया था, एड्रेनालिन दे सकते हैं, नेलोक्सोन दे सकते हैं, सर्फेक्टेंट एक तरह का ड्रग है जो हम एंडोट्रेकियल ट्यूब से देते हैं रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम में, जो प्रीटर्म बेबीज होते हैं, वो अभी हम आगे पढ़ेंगे आर डी एस। पर हम मिडाजोलाम कभी भी नहीं देते, Midazolam is never given through endotracheal route, so answer is midazolam. कौन कौन से हम ड्रग्स दे सकते हैं? एड्रेनालिन, नेलोक्सोन, सर्फेक्टेंट। इसके अलावा हम एट्रोपिन भी दे सकते हैं, एट्रोपिन भी दे सकते हैं through through endotracheal tube. Next question क्या आता है, bag and mask resuscitation and contraindicated in all, हमने पढ़ लिया, डायफ्रेगमेटिक में है, मेकोनियम में है, इसमें है, लंग मैलफॉर्मेशन में नहीं है। So the answer is lung malformation, इसमें कॉन्ट्राइंडिकेटेड नहीं है। Apgar score should be assessed that, ये भी हमने पढ़ लिया था, one minute and five minutes after birth, immediately after birth no, at five minutes after birth no, one minute miss हो गया, immediately after birth and at five minutes no.
वन मिनट पे एंड फाइव मिनट्स पे, ये हम क्लियर है इस बात को लेके। What is the nurse primary critical observation while performing assessment for determining APGAR score? Sister को APGAR score calculate करना है तो क्या करोगे? रेस्पिरेटरी रेट हाँ, हार्ट रेट हाँ, प्रेजेंस ऑफ मेकोनियम नहीं, इवैल्यूएशन ऑफ मोरोज नहीं। पर ये तो दो आंसर्स आ गए, हमें तो एक ही आंसर देना है। तो मैं बार बार बताया है कि रेस्पिरेटरी रेट नहीं है, रेस्पिरेटरी एफर्ट है। So the answer is heart rate. दो आंसर्स नहीं है, एक ही आंसर है, हार्ट रेट। रेस्पिरेटरी रेट नहीं देखना है, रेस्पिरेटरी एफर्ट देखना है, ठीक है। Initial nursing action after a preterm with Apgar score of eight. अब हमें पता लग गया एपगार स्कोर एट है जिस बच्चे का, तो it is a normal Apgar score. तो जब एपगार स्कोर एट एक एट आया है तो सिस्टर क्या करेगी, जल्दी से बच्चे को वजन करने के लिए ले जाएगी या फिर सक्शनिंग करने लग जाएगी? एपगार रिसक्सिटेट हो चुका है बच्चा, फैमिली मेंबर्स को दिखाने के लिए, सेक्स इंफॉर्मेशन के लिए चली जाएगी? No, baby still with us, we still have to take care. Hypothermia avoid करना है हमें। तो जब एपगार रिसक्सिटेट हो गया है बच्चा, एपगार स्कोर एट आ गया है, तो अब उसे अच्छे से ड्राई करेंगे, प्री वार्म करेंगे, मदर के एब्डोमेन पे लेके जाएंगे, ब्रेस्ट फीडिंग इनिशिएट करेंगे। तो we'll dry the baby in pre warm sheet and give it on mother's abdomen. A newborn after one minute, अब इसमें हमें ना एपगार कैलकुलेट करना है, तो हम देखते रहते हैं, ठीक है। ऐसे एपगार लिख लिया जब भी हमें कैलकुलेट करना है। A newborn after one minute of vaginal delivery is pink with blue hands. तो ए फॉर अपीयरेंस, कलर देखना है हमें, पेरिफेरल साइनोसिस है, तो इधर स्कोर आ गया वन। लस्टी क्राई, अब बहुत जनों को इधर ना लस्टी का मतलब नहीं पता था, लस्टी और लाउजी अलग वर्ड्स हैं। लस्टी मतलब वेरी एक्टिव क्राई, बच्चा अच्छे से रो रहा है, ठीक है। तो इधर हमारा रेस्पिरेटरी एफर्ट आ गया टू, लस्टी का मतलब बहुत अच्छे से रो रहा है। हार्ट रेट वन फोर्टी, तो पल्स में भी हमारा टू आ गया, मोर देन हंड्रेड है क्योंकि। प्रॉम्प्ट रिस्पॉन्स, ग्रिमेस में प्रॉम्प्ट रिस्पॉन्स और रो रहा है, इसमें हमने पढ़ा था ना नो रिस्पॉन्स, स्लाइट क्राई या गुड क्राई, तो प्रॉम्प्ट रिस्पॉन्स दे रहा है विद एक्टिव क्राइंग, तो यहाँ पे भी टू आ गया। मेंटेन्स मिनिमल फ्लेक्शन, एक था हमारा फ्लैसिड पड़ा है, एक है थोड़ी बहुत फ्लेक्शन, एक है फुली फ्लेक्स, यूनिवर्सल फ्लेक्शन में पड़ा है बच्चा, तो पर ये मिनिमल फ्लेक्शन है विद स्लगिश मूवमेंट, हल्का सा फ्लेक्शन है, ठीक है। फुल ऐसे भी नहीं पड़ा, फुल ऐसे भी नहीं है बच्चा, तो इधर हो गया स्कोर वन, तो क्या हो गया total three four five six seven eight, तो the answer is eight. तो ये आता है आपके में प्रॉब्लम बेस में भी आता है, एपगार के एपगार लिखा और जो हमने पढ़ा है उसे याद किया और ऐसे स्कोरिंग करके टोटल कर दिया। अब लास्ट क्वेश्चन है, ये आइडेंटिफाई करना है, एक दो बार ये इमेज आई हुई है। This is known as Guedel airway, इसे हम कहते हैं गुडल एयरवे।
ठीक है, गुडल्स एयरवे क्या होता है ये? ये जब हम बच्चे को रिसक्सिटेट कर रहे हैं during even during the positive pressure ventilation, हम ये लगा सकते हैं। It prevents falling back of the tongue. कुछ बच्चों की टंग पीछे बार बार फॉल बैक होती रहती है, तो it prevents falling back of the tongue. ये एडल्ट्स में भी यूज करते हैं, डिफरेंट साइजेस होते हैं इसके। आपको इतना ही याद रखना है कि ये गुडल्स एयरवे बोलते हैं इसे और ये टंग की फॉल बैक प्रिवेंट करता है। जो अब हम ये बार बार बोल रहे थे alternative airway, so this is L M A, laryngeal mask airway, laryngeal mask airway. ये जब हम पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेशन दे रहे हैं, हमने एम आर सोपा में लास्ट देखा था ऑल्टरनेट एयरवे, तो उसी का एक पार्ट है। या तो हम ये यूज कर सकते हैं या हम एंडोट्रेकियल इंट्यूबेशन यूज कर सकते हैं। So this airway is used as an alternative airway, used as an alternative airway during resuscitation. ठीक है, पिक्चर पहचानने के लिए आई थी, आपको पता होना चाहिए ये ऐसा दिखता है। इसके थ्रू या तो इसके थ्रू हम अटैच कर देते हैं अपना पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेशन का equipment. So this is known as laryngeal mask airway, very important. Lastly, ये अब न्यूअर गाइडलाइंस में आया है because pressure injuries बहुत ज़्यादा हो रही थी बच्चों को, सेल्फ इन्फ्लेटिंग बैग में, अम्बू बैग में प्रेशर कंट्रोल नहीं हो सकता है, तो बहुत जगहों पे we now do the positive pressure ventilation using T-piece resuscitator. So अगर पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेशन देनी है तो T-piece resuscitator is the preferred equipment as compared to the Ambu bag used for positive pressure ventilation. P P V, positive pressure ventilation के लिए इसे हम यूज करते हैं। प्रेशर कंट्रोल होता है इसमें, सारे प्रेशर कंट्रोल होते हैं, प्रेशर कंट्रोल्ड। ठीक है, तो अभी बहुत सारी गाइडलाइंस में आया हुआ है, जस्ट because इसके लिए एक्सपर्टाइज चाहिए होता है, ये बहुत वाइडली अवेलेबल नहीं है, इजी टू कैरी नहीं है, तो यही रिस्ट्रिक्शंस हैं जो कि हमें अवॉइड कर रही है एंड हम अम्बू बैग यूज़ कर रहे हैं। बट अगर हमारे पास दोनों ऑप्शंस अवेलेबल हैं and we know how to use T-piece resuscitator, तो during the resuscitation at the step of positive pressure ventilation हम अम्बू बैग की जगह टी पीस रिसक्सिटेटर प्रेफर करते हैं। तो टी पीस रिसक्सिटेटर ऐसा दिखता है, ये प्रेशर पॉइंट्स हैं, <coughs> ये ऑक्सीजन इनलेट है और इधर आपका मास्क लगता है। तो ये हम यूज करते हैं रिसक्सिटेशन के वक्त। So this is this for the class. एक पॉइंट इधर हमारा रह गया है, Delayed fall of umbilical cord, इस पे भी एक क्वेश्चन था, मैं डालने वाली थी। डिलेड कॉर्ड फॉल क्यों होती है? अगर अम्बिलिकल कॉर्ड जनरली बच्चे की तीन से सात दिन में सूख के गिर जाती है, पर तीन से सात दिन में नहीं गिरी, कोई मदर आई है दसवें दिन पे कि अभी तक बच्चे की कॉर्ड नहीं गिरी है, डॉक्टर साहब मैं क्या करूं, तो हमारे दिमाग में क्या आएगा? The most possible most probable causes sepsis. Generally वो कॉर्ड ड्राई होनी चाहिए और ड्राई होके गिर जानी चाहिए, बट किसी भी कारणवश बच्चे को सेप्सिस हो गया है तो उस केसेस में ये डिलेड कॉर्ड फॉल होता है। And there is one more condition which is known as L A D, जो कि ऑप्शन में थी, ल्यूकोसाइट एडहेशन डिफेक्ट। तो अगर बच्चे को ल्यूकोसाइट एडहेशन डिफेक्ट है, एक तरह की प्रॉब्लम है ये, जिसके कारण बच्चे को सेप्सिस हो रहा है, तो उन केसेस में कॉर्ड डीले फॉल करेगी। तो with this I end today's lecture, very very important lecture. हर चीज़ जो मैंने बोली है उस पर क्वेश्चन आया हुआ है, पूरे हमने स्टेप्स रिवाइज किए, स्टेप्स के साथ हमने अम्बू बैग देखा, फिर M R SOPA ventilation corrective techniques क्या होती हैं, टारगेट एस पी ओ two के बारे में बात करी, फिर हमने एंडोट्रेकियल ट्यूब के बारे में बात करी, साइजेस क्या क्या हैं। Then we spoke about chest compression three is to one की ratio, chest compression is to ventilation with hundred percent oxygen. फिर हम और आगे बढ़े, हमने ड्रग्स की बात करी, एड्रेनालिन डोज बहुत इंपॉर्टेंट है, point zero one milligram per K G of one is to ten thousand dilution, ये हमें याद रखना है, इस पे इस बार भी क्वेश्चन आया है। Then we very nicely learn about Apgar score, Apgar का फुल फॉर्म, एपगार का zero to zero one two score at five minutes less than three severe birth asphyxia, increase mortality. Then हमने ब्यूटीफुली एमसीक्यूज किए, कुछ पिक्चर बेस्ड क्वेश्चंस देखे, delayed cord clamping and delayed cord fall के बारे में लर्न किया। So I hope this lecture आपको अच्छे से समझ में आया हो। It's a very useful lecture, go do a lot of M C Qs are there on this and let me know your doubts. Thank you so much.